हेलो दोस्तों, KR Exam चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, Jac Board की तरफ से मैट्रिक और इंटर के कॉपियों का मूल्यांकन को लेकर आज का दैनिक जागरण के अखबार में एक बड़ी अपडेट निकल के आई है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए देखते हैं पूरा अपडेट को। और इससे पहले यदि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों, तो नीचे में जो रेड कलर का बटन दिख रहा है इसको दबा दीजिए, साइड में बेल आइकॉन की घंटी है इसको भी दबा दीजिए, ताकि आप लोगों का रिजल्ट से संबंधित कोई भी जानकारी होता है दोस्तों तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल द्वारा जानकारी मिलता है और सही और सटीक जानकारी मिलता है। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आप सभी को मालूम है कि अभी तक आपको हमारे चैनल द्वारा कभी गलत इन्फॉर्मेशन नहीं दिया गया है, जो भी इन्फॉर्मेशन मिलता है सही और सटीक इन्फॉर्मेशन मिलता है। ठीक है दोस्तों, इसलिए नीचे में जो रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है इसको दबा दीजिए, साइड में बेल आइकन की घंटी है इसको भी दबा दीजिए, ताकि आप लोगों का परीक्षा के रिजल्ट से संबंधित कोई भी जानकारी हो तो आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिले और सही और सटीक इन्फॉर्मेशन मिले। ठीक है दोस्तों, तो चलिए देखते हैं दोस्तों पूरा अपडेट को। तो ये रहा दोस्तों, मैंने आज का दैनिक जागरण का पेपर ऑन कर रखा है। ठीक है, इसको मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ कब का पेपर है। ठीक है दोस्तों, देख लीजिए यहाँ, यहाँ आपको दिख रहा है 25 अप्रैल 2020 का खबर है। ठीक है दोस्तों, 25 अप्रैल 2020 का खबर है, दैनिक जागरण पेज नंबर 2। ठीक है दोस्तों, इसको आप जो है आपके घर में यदि पेपर आता है तो आप खुद देख सकते हो। ठीक है, देखिए दोस्तों, यहाँ नीचे में आपका दिख रहा है, यहाँ आपको मैं दिखा देता हूँ कहाँ पर खबर दिया हुआ है। देखिए यहाँ नीचे में बड़े बड़े अक्षरों में लिखा होगा, देखिए मैट्रिक और इंटर का बदलेगा मूल्यांकन केंद्र। ठीक है, देखिए मैट्रिक व इंटर का बदलेगा मूल्यांकन केंद्र। इसको जरा और जूम कर लेता हूं ताकि आपको देखने में अच्छी तरह से सुविधा हो। देखिए दोस्तों, यहाँ दिख रहा है रांची की तरफ से खबर आया है, जागरण की तरफ से। ठीक है, देखिए झारखंड एकेडमिक काउंसिल की मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की परीक्षाओं का उत्तर पुस्तिका जो है के मूल्यांकन का रास्ता साफ हो चुका है। ठीक है दोस्तों, अब आप लोगों का कॉपियों का जो मूल्यांकन का रास्ता है वो साफ हो चुका है, कोई दिक्कत अब नहीं है। ठीक है, उसके बाद यहाँ बता रहा है कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के प्रधान सचिव जो है अमरेंद्र प्रताप सिंह, ठीक है दोस्तों, ने जैक अध्यक्ष की ओर से इस संबंध में मांगे गए, ठीक है, इस संबंध में मांगे गए मार्गदर्शन पर विस्तृत दिशा निर्देश दिए हैं। ठीक है दोस्तों, विस्तृत दिशा निर्देश दिए हैं। हालांकि इससे स्पष्ट तौर पर मूल्यांकन शुरू करने का निर्देश तो नहीं दिया है। ठीक है दोस्तों, मूल्यांकन शुरू करने का निर्देश अभी नहीं दिया है, लेकिन मूल्यांकन के लिए नए सिरे से वैकल्पिक इंतजाम करने के लिए स्पष्ट, ठीक है, के लिए स्पष्ट गाइडलाइन निर्धारित कर दी गई है। ठीक है दोस्तों, स्पष्ट गाइडलाइन निर्धारित कर दी गई है। जैक सचिव, जैक के अध्यक्ष जो है वो अरविंद कुमार सिंह है। ठीक है, उन्होंने कहा है कि दिए गए निर्देश के आलोक में अगले दो दिन के अंदर में, ठीक है दोस्तों, अगले दो दिनों के अंदर में अलग अलग जिलों से बात कर नए सिरे के संबंध में इसमें विस्तृत रोडमैप तैयार कर लिया, ठीक है दोस्तों, विस्तृत विस्तृत रोडमैप जो है तैयार कर लिया। मतलब दो दिन के बाद में जो है पूरी तरह से सारे मूल्यांकन केंद्र जो है तैयार हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का कॉपी का चेक करने के लिए, ठीक है दोस्तों। जितने भी जिला है जहाँ जहाँ अभी तक जो है कोरोना वायरस का कहर एकदम कम है, तो सभी जगहों से बात कर लिया गया, सभी जिला अध्यक्षों से बात कर लिया गया है कि कहाँ पर कहाँ आप लोगों का कॉपी का जाँच होगा, ठीक है दोस्तों। मतलब दोस्तों आपको मैं समझा देता हूँ, यहाँ और भी डिटेल में बता रहा, आप पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा तभी आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आप लोगों का जो कॉपियों का मूल्यांकन जो केंद्र है वो अब बदल दिया गया। मतलब पहले जैसे कि रांची में बनाया गया था अलग अलग जगह में, ठीक है दोस्तों, जैसे कि रांची में अलग अलग जगह में बनाया गया था जहां अभी कोरोना का कहर चल रहा है, ठीक है दोस्तों, इसलिए वो सब केंद्र से आप लोगों का जो है मूल्यांकन केंद्र हटा के अभी दूसरा जगह कर दिया गया है और अलग अलग जगह जहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए आगे बता रहा है यहाँ, यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ आपको दिख रहा है कि जैक को दिए अहम निर्देश, ठीक है, जैक को दिए गए अहम निर्देश। चलिए मैं आपको इसको समझाता हूँ। देखिए पहला निर्देश जो दिया गया है जैक को वह है देखिए कोविड नाइन्टीन के मानक को ध्यान में रखकर दो वीक्षकों के बीच छः फीट की दूरी में ध्यान रखकर मूल्यांकन केंद्र में फिर निर्या जो है निर्धारण जरूरी कर दिया, ठीक है दोस्तों। मतलब छः फीट का दूरी है, ये एक शिक्षक यदि यहाँ पर चेक करेगा तो दूसरा शिक्षक जो है वो छः फीट दूर में कॉपी चेक करेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये सब जैक सचिव को जो है अहम निर्देश दिया गया है कि इस तरह होना चाहिए तभी कॉपियों का मूल्यांकन स्टार्ट हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो बता रहा है कि कोविड नाइन्टीन के मानक को ध्यान में रखकर दो वीक्षकों के बीच में छः फीट की दूरी को ध्यान में रखकर मूल्यांकन केंद्र जो है फिर से निर्धारण जरूरी है। उसके बाद बता रहा आगे, आगे जो नेक्स्ट पॉइंट है वो बता रहा कि नए मूल्यांकन केंद्र के लिए, ठीक है दोस्तों, जो नया नया मूल्यांकन केंद्र बनाया है केंद्र के लिए कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय, ठीक है दोस्तों, कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय तथा गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक विद्यालयों में, ठीक है दोस्तों, अल्पसंख्यक विद्यालयों में मूलभूत सुविधाओं को ध्यान में रखकर मूल्यांकन केंद्र बनाने का बनाने के पर, ठीक है, बनाने पर किया जाए विचार, ठीक है। उसके बाद बता रहा है कि जिला समिति को दिया गया दायित्व, ठीक है दोस्तों, सभी जिला समिति को दिया गया दायित्व जो यहाँ पर आगे बता रहा है, यहाँ, यहाँ बता रहा है कि कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय, ठीक है, तथा गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक विद्यालय में, ठीक है दोस्तों, यहाँ ये सब विद्यालयों में आप लोगों का कॉपी चेक होगा, ठीक है। उसके बाद आगे बता रहा नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट बता रहा दोस्तों कि लॉकडाउन में लगे सुरक्षा बलों, ठीक है, देखिए यहाँ बता रहा कि लॉकडाउन में लगे सुरक्षा बलों को देखते हुए अधिक कमरे वाले मूल्यांकन केंद्र बनाने का सुझाव। मतलब जो भी स्कूल है जहाँ भी आप लोगों का कॉपियों का मूल्यांकन होगा वहाँ पर ज़्यादा रूम होना चाहिए, ठीक है दोस्तों, ताकि एक रूम में ज़्यादा से ज़्यादा दस से दस, दस ही मान सकते हो कि एक रूम में मात्र दस ही वीक्षक जो कि कॉपी आप लोगों का चेक करेगा। एक रूम में एकदम कम से कम वीक्षक आप लोग का कॉपी चेक करे और ज़्यादा से ज़्यादा रूम होना चाहिए ताकि जो है आप लोगों का कॉपी जो है ज़्यादा से ज़्यादा चेक हो सके, ठीक है। और सुरक्षा बलों की ज़रूरत पड़ेगी कम, ठीक है, ज़रूरत पड़ेगी कम, जिससे कि मतलब सुरक्षा बलों जो पुलिसकर्मी वगैरह रहता है वो सब की जो है पड़ेगी कम, ठीक है, ज़रूरत वो लोग का ज़्यादा नहीं होगा, ताकि दोस्तों जो छः फीट की दूरी आराम से वो लोग बना के आप लोग का कॉपियों को जो है आराम से चेक कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों, ताकि आप लोग का कॉपी जो है जल्द से जल्द चेक हो सके और रिजल्ट जो है वो जल्द से जल्द जारी हो सके, जिसके बारे में आपको हमारे चैनल इन्फॉर्मेशन देते रहेगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा, ठीक है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करके यदि आप रखिएगा तो आप लोगों का इस तरह से रिलेटेड आप लोगों का कॉपी का मूल्यांकन, रिजल्ट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन मिलता है दोस्तों तो सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा और सही और सटीक इन्फॉर्मेशन मिलेगा, ठीक है दोस्तों। इसके बाद यहाँ जो आगे बता रहा है, यहाँ दोस्तों जो है जैक मतलब रांची के रांची के स्कूल के बारे में यहाँ बताया गया। तो आप लोगों का जो खबर था वो इधर था, जो कि मैंने आपको पूरा खबर बता दिया, ठीक है दोस्तों। इतना आप लोगों का खबर था, इधर जितना भी खबर है वो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट था, जो कि मैंने आपको पूरा बता दिया, ठीक है दोस्तों। और इससे रिलेटेड यदि कोई भी खबर आता है तो आपको जो है जानकारी मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए दोस्तों और एक लाइक जरूर कीजिएगा ताकि हमको भी पता चले कि आपको हमारा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा, ठीक है दोस्तों। तो एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए वीडियो को ताकि उन्हें भी पता चले, ठीक है दोस्तों। और जो है चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.